अपने प्रेमी के साथ मिलकर पति की हत्या करने का सनसनी खेज मामले का खुलासा हुआ है। पत्नी ने ही अपने ही पति को जलाकर मार डाला और सबूत मिटाने की कोशिश की। पुलिस ने मामले की तह तक जाकर आरोपी पत्नी और उसके प्रेमी को गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें, पवई नगर के वार्ड क्रमांक आठ में वेरीहा निवासी केशव चौधरी की विगत तीस अक्टूबर को मृत्यु हो गई थी। उसके घर में ही जलकर मरने का मामला सामने आया था। पवई पुलिस ने मर्ग कायम कर प्रकरण जांच में लिया था और मामला संदिग्ध था, जिस पर पवई पुलिस ने पुलिस अधीक्षक पन्ना और एस डी ओ पी रक्षपाल सिंह के मार्गदर्शन में जांच की। साइबर सेल पन्ना से मोबाइल लोकेशन, कॉल डिटेल और संपूर्ण साक्ष्य के आधार पर चौधरी की हत्या करना पाया गया, जिस पर मृतक की पत्नी कुसुमबाई और उसके प्रेमी काशीराम चौधरी से शक के आधार पर सख्ती से पूछताछ की। दोनों ने मिलकर हत्या कर साक्ष्य छुपाना कबूल किया। दोनों आरोपियों को पवई पुलिस ने गिरफ्तार कर कोर्ट में पेश किया। पन्ना से चरणजीत बंजारा की रिपोर्ट।
ये <clears throat> मेरी स्वयं की आठ महीने की तैनाती में सबसे चैलेंजिंग केस जो है, ए, मतलब जिसको बहुत इसको इस टाइप से स्पॉट बनाया गया था कि ये जो है आत्महत्या में जाए, मतलब आग लग के और एक्सीडेंटल जाए या आत्महत्या में जाए, इस टाइप से जाए, इस टाइप से इसको पूरा मैनेज करके बनाया गया था। और इस मामले को जो इस टीम ने आ, मतलब डिटेक्ट किया है, मैं उसे हृदय से धन्यवाद देता हूं कि बहुत अच्छा केस ये डिटेक्ट हुआ है। आ, मैंने आपको पहले ही बताया कि मेरे आठ महीने की तैनाती में पहला इतना बढ़िया केस जो है डिटेक्ट हुआ है। और ये अंधा कत्ल था, पूरी तरह से अंधा कत्ल। अंधे कत्ल को इतने बढ़िया लिंक करके और इतना इसको ट्रेस करना और इसको अंजाम तक पहुंचाना, ये हमारी पुलिस की, पवई पुलिस की बहुत बड़ी सफलता है। इसमें मैं थाना प्रभारी पवई और उनकी टीम के खास तौर से ये भानु चौहान जो थानेदार हैं, इनका इसमें विशेष रोल रहा। ये जानते हैं, नए लोग हैं साइबर आई के बारे में, और इनकी टीम में जितने भी सदस्य रहे सबका अहम योगदान रहा, चाहे ए पी सिंह परिहार हों या जगदीश हों, हवलदार हों, रंजीत हों, के के आरक्षक हो, जितेंद्र और दीपक, राकेश बघेल, महिला आरक्षक शिवानी सिंह और आरक्षक अनुराधा सेन और आरक्षक अमृत सिंह तोमर, जितने लोग भी इसमें रहे हैं टीम में, उनका सभी का जो है ये टीम वर्क रहा है और बेहतरीन काम हुआ है, इसमें कोई दो मत नहीं।
कितने आरोपियों की गिरफ्तारी की गई?
इसमें दो लोग हुए हैं, एक तो मृतक की पत्नी और इसकी पत्नी का प्रेमी, दो लोगों की गिरफ्तारी हुई है और बहुत अच्छी लिंक करके इसमें विवेचना की गई। इसमें एस पी साहब ने अपनी तरफ से विवेचक जो शुरुआत में जो जांच की है, भानु के लिए पाँच हज़ार रुपया एस पी साहब ने हमसे बोला कि पाँच हज़ार रुपया कैश इनाम देंगे और बाकी सभी को कैश रिवार्ड देने की साहब ने बोला।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।